असलाम हुलेकुम एविवन वेलकम बैक टो शेम्स चानल आज मैं आपके लिए लेके आयो विंटर स्पेशल पालक कीमा पालक आलू कीमा भी बोलो बहुत ही ज्यादा फुल ओफ हेल्ड चीज है निउट्रिशन से भरी हुई है तो हम इसी बात तो अपने रेसे पर स्ट्राट करते हाँ let's get started यहां देखो मैंने लिये है पालक जो के है दो बंच में इतना ही निकला यहां बड़ाबर हो गया है यहां मैंने कीमे को अच्छी तरीके से वॉष कर लिया है इसलिए से भी गोके रखा है हमें मशिन का कीमा नहीं लेना है हमें हाथ का कीमा लेना है और यहां भय तो ऐखो vive खुश तो कोई भी खुश है किसली मैं नहीं के युश किया है आप लो यह उसके लिए तो ही यहांज बिश्यान कोकर करें एक नहीं मुझें तो हम एट करेंगे इसमें कर लिए कोई और बहुत जादा हेल्थ के लिए अच्छा है तो यहां पर मसाले कुछ इस तरह के है जब तक हमारा ओनियन फ्राइ हो रहा है तो यहां मैंने लिया है अद्रक लसन मिर्ची पॉडर हल्दी पॉडर धनिया पॉडर गरम मसाला पॉडर और नमक स्वाद अनुसार यहां पर मेर मेरी अधर मेरी स्वाद पॉडर खन यहां पर मैं एड आरे कुरेगर की स्वादर अची तरह के से होने कब आपके साहई हो मैं सारे मसाले इसमें आठ कर ना शुरू करेंगे मैं सबसे पहले समया बय माइं पॉड़ चिली पावजर सब्सक्राइबन डाले यहां पर थैप मे यहां पर मैंने लिया है धनिया पॉडर यह है टू एना हाफ टेबल स्पून जो के हमें इसकी कॉंटेटी जादा रखनी है थोड़े ग्रेवी चाहिए हम लोगों और यहां पर हाफ टेश्पून मैंने गराव मसाला पॉडर एट किया है और नमक आपके टेस्ट के है साब से तो यह सारे मसाले मैंने आट कर लिये है तो हम इसे जलीली सौते कर लेंगे हमें जादा बुनना नहीं है बर थोड़ा सा लीटेल बिट सौते कर लेना है जाके मसाले अच्छी तरीके से एक दूसरे में मिल जाए और तेल उपर छुड़ जाए देखो अलमोश तेल मेरा नि क्योंकि जटपट वाली रेसिपी है जादा गजमारी करने की ज़रूरत नहीं है तो यह फटवट से हम सौते कर लेते हैं टामाटर अच्छी तरीके से माश हो जाना चैसलिए मैं थोड़ा से सो दंपे रखूंगी और यहां पर जब तका मैंने क्या किया हो गया यह क्या हो क्या है यहां मैंने पालक अच्छी तरीकर से कट करके रख लिए है नेक्स्ट आम इसमाट करेंगे 3 ग्रीन चिली जो ऑप्शेनल है आप लोग दाल भी सकते और नहीं भी दाल सकते हो अप्शेनल है मतलब ही वही होता है यहां पर मैंने कीमा अट कर दिया है और यहां पर मै आपको 10 मिनिट्स के बाद, उपस, तो जितना जल्दी लगता है कि 5 मिनिट्स मेरे से भी बन गए बट नहीं बनती है तो यहाँ पा मेरा 10 मिनिट्स हो गया ऐसे रखके और यह देखो पुरा तेल उपर आ चुका है और इससे हम अच्छी तरीके से भून लेंगे, यह मेरे कैम आट करेंगे आलू जो कमें एक कट करके रखाता और यहाँ पर डालेंगे हमारे कटे हुए पालग अब हम इसे मिक्स नहीं करना है सिब हम ऐसी विसल लगा देने की है एक ही विसल लगाना है हमें और यह रेडी हो चुका है निंचने विसल नहीं हम धंपे भी पका सकते है बट आलू ने ही गलते है तो जंदिली मुझे पकाना था तो इसलिए मने एक सिटी लगा दिया आप लोग दंपे भी रखके पका सकते हो क्योंकि भाप में ही गल जाती है पालक अब हम इस अची तरीके से मिक्स कर लेंगे और करेंगे सर्फ क्योंकिके अल्मोस्स टेडी हो अची तरीके सब गल चुके है आप इस असुकी रोटी के साथ परोडे के साथ कैसे भी खा सकते हो इवन राइस घी राइस और जीरा राइस बोलो सबके साथ सर्फ कर सकते हैं तो जो मजा रोटी के साथ आता है वो चावल में किया बात है तो यह हमारा रेडी हो गया है करके सर्फिंग किया है तो आप लोगों कैसी लगे आज की रेसिपी कमेंट करना अल्ला हाफिर